हेलो दोस्तों, हम अपनी जीके जीएस की सीरीज़ में रेलवे के सवाल कर रहे थे और लास्ट क्लास में हम 2018 के ग्रुप डी के सवाल कर रहे थे। तो आइए आज हम 10 तारीख के 2018 के ग्रुप डी के सवाल करते हैं फर्स्ट शिफ्ट के। सबसे पहला है, जी का मान ऊंचाई में कमी के साथ कित क्या क्या परिवर्तन होता है? तो जी के मान में ऊंचाई में कमी के साथ बढ़ता है। जब आप एक रबड़ बैंड खींचते हैं तो हस्तांतरित ऊर्जा किस ऊर्जा के रूप में संग्रहित होती है? तो जब आप एक रबड़ बैंड खींचते हैं तो हस्तांतरित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा के रूप में संग्रहित होती है। किसी लगाए गए बल के लिए यदि क्षेत्रफल कम है तो दाब कैसा होगा? तो किसी लगाए गए बल के लिए यदि क्षेत्रफल कम है तो दाब अधिक होगा। गंधक परमाणु कैसा है? तो गंधक परमाणु एक बहुपरमाणविक है। एस्टर, अल्कोहल और कार्बोक्साइ कार्बोक्सिलिक एसिड को वापस देने के लिए एक किसका उपस्थिति में प्रतिक्रिया की जाती है? तो एस्टर, ईस्टर, अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड को वापस देने के लिए एक एसिड या एक बेस की उपस्थिति में प्रतिक्रिया की जाती है। उच्च गलनांक और क्वथनांक किसका गुण नहीं है? तो उच्च गलनांक और क्वथनांक सहसंयोजक यौगिक का गुण नहीं है। पोरीफेरा के प्राणी कैसे होते हैं? तो पोरीफेरा के प्राणी अगतिशील होते हैं। डैश मानव शरीर का सैनिक कहलाता है। तो डब्ल्यूबीसी मानव शरीर यानी वाइट ब्लड सेल्स मानव शरीर का सैनिक कहलाता है। एक वस्तु की स्थितिज ऊर्जा में इसकी ऊंचाई के साथ क्या परिवर्तन होगा? तो एक वस्तु की स्थितिज ऊर्जा में इसकी ऊंचाई के साथ वृद्धि होगी। अवतल दर्पण को एक क्या कौन सा दर्पण भी कहा जाता है? तो अवतल दर्पण को एक अभिसारी दर्पण भी कहा जाता है। सी ए ओ भकरा चूना बनाने के लिए किसके साथ अधिक प्रतिक्रिया करता है? तो सी ए ओ भकरा चूना बनाने के लिए पानी के साथ अधिक प्रतिक्रिया करता है। किसमें घुलने पर C H three C double O H acid कम एच प्लस आयन देता है? तो पानी में घुलने पर C H three C double O H acid कम एच प्लस आयन देता है। कौन सा एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है? तो बेंजीन एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। एक समतल दर्पण द्वारा बनाई गई छवि हमेशा कैसी होती है? तो एक सल्पन एक समतल दर्पण द्वारा बनाई गई छवि हमेशा आभासी और सीधी होती है। आइए हम दस तारीख के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। तो इसमें पहला सवाल है, किस नियम के अनुसार लौह जो गुणों में सीओ और निकल जैसा दिखता है इन तत्वों से बहुत दूर रखा गया है? तो न्यूलैंड्स के अष्टक सिद्धांत, अष्टक नियम के अनुसार लोह यानी आयरन को जो गुणों में सीओ और निकल जैसा दिखता है इन तत्वों से बहुत दूर रखा गया है।
सूरज की रोशनी की उपस्थिति में सी एल टू को अधिक तीव्र अभिक्रिया में कौन सा तत्व मिलाया जाता है? तो सूरज की रोशनी की उपस्थिति में सी एल टू को अधिक तीव्र अभिक्रिया में हाइड्रोकार्बन में मिलाया जाता है। एच आई वी का पूर्ण रूप क्या है? तो एच आई वी का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम, यानी वायरस, वी से वायरस। वायुमंडल द्वारा किसके कारण आकाश में तारा टिमटिमाता है? तो वायुमंडल द्वारा प्रकाश के अपवर्तन के कारण आकाश में तारा टिमटिमाता दिखता है। दूध के घनत्व को निर्धारित करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो दूध के घनत्व को निर्धारित करने के लिए लैक्टोमीटर उपकरण उपयोग का उपयोग किया जाता है। ऑटोमोबाइल में यात्रा की दूरी को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो ऑटोमोबाइल में यात्रा की दूरी को मापने के लिए ओडोमीटर उपकरण का उपयोग किया जाता है। अल्फांजो किस फसल की एक किस्म है? तो अल्फांजो आम की एक किस्म है। कौन से जानवरों के नेत्र बहुत ही साधारण होते हैं? वास्तव में रोशनी को पहचानने वाली केवल नेत्र बिंदु होती है। तो प्लेनेरिया प्लेनेरिया जानवरों के नेत्र बहुत ही साधारण होते हैं। वास्तव में रोशनी को हमेशा पहचानने के लिए केवल नेत्र बिंदु होते हैं। उत्तल दर्पण को एक कैसा दर्पण भी कहा जाता है? तो उत्तल दर्पण को एक अपसारी दर्पण भी कहा जाता है। जल में सल्फ्यूरिक अम्ल घोलना एक कैसी प्रतिक्रिया है? तो जल में सल्फ्यूरिक अम्ल घोलना एक अति ऊष्माक्षेपी प्रतिक्रिया है। गुरुत्वीय त्वरण जी गिरने वाली वस्तु के किस पर निर्भर नहीं करता है? तो गुरुत्वीय त्वरण जी गिरने वाली वस्तु के द्रव्यमान यानी एम पर निर्भर नहीं करता है। आइए हम ग्यारह तारीख के शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, किसके फुलरीन अपरूप की संरचना भूगर्भीय ग्लोब के समान होती है? तो कार्बन के अपरूप यानी फुलरीन अपरूप की संरचना भूगर्भीय ग्लोब के समान होती है। एक फूल के परागकोश से वर्तिकाग्र तक परागकणों का स्थानांतरण को क्या कहा जाता है? तो एक फूल के परागकोश से वर्तिकाग्र तक परागकणों कणों का स्थानांतरण को परागण कहा जाता है। कौन से कौन से उत्तक पादप में पानी और खनिज के परिवहन का कार्य करते हैं? तो जाइलम उत्तक पादप में पानी और खनिज के परिवहन का कार्य करते हैं। किसका नियम विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव से संबंधित है? तो जूल का नियम विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव से संबंधित है। आयोडीन समूह कौन किसका सबसे कम अभिक्रियाशील मूल तत्व है? तो आयोडीन समूह सत्रह के सबसे कम अभिक्रियाशील मूल तत्व है। डैश का एक तरीका जीवाश्म सामग्री में एक ही तत्व के विभिन्न समस्थानिकों के अनुपात का पता लगाना है। तो जीवाश्म ईंधन निर्धारण यानी कार्बन डेटिंग मेथड का एक तरीका जीवाश्म सामग्री में एक ही तत्व के विभिन्न समस्थानिकों के अनुपात का पता लगाना है।
स्थितिज ऊर्जा किसी वस्तु की किसके साथ बदलती है? तो स्थितिज ऊर्जा किसी वस्तु की ऊंचाई के साथ बदलती है। दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के नेत्र में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के नेत्र में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है। आवर्त सारणी का आविष्कार किसने किया था? तो आवर्त सारणी का आविष्कार दमित्री मेंडलीव ने किया था। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार आवर्त सारणी में तत्वों को उनकी परमाणु संख्या के किस क्रम के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है? तो आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार आवर्त सारणी में तत्वों को उनकी परमाणु संख्या के बढ़ते क्रम के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है। विस्थापन न होने पर किया गया कार्य कैसा होगा? तो विस्थापन न होने पर किया गया कार्य शून्य होगा। आइए हम ग्यारह तारीख के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, किस बल्ब में भरने, बल्ब में भरने हेतु आर्गन और नाइट्रोजन गैस का प्रयोग किया जाता है? तो इलेक्ट्रिक बल्ब में भरने हेतु आर्गन और नाइट्रोजन गैस का प्रयोग किया जाता है। किसी प्रतिरोधक के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा इसके प्रतिरोध के कैसी होती है? तो किसी प्रतिरोधक के माध्यम से प्रवाहित होने वाली धारा इसके प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होती है। One by U plus one by V is equal to one by F, ये किसका सूत्र है? तो one by U plus one by V is equal to one by F, यह दर्पण यानी मिरर का सूत्र है। प्रोपाइन में कैसे बंद होते हैं? तो प्रोपाइन में त्रिबंध होते हैं। किसी वस्तु के द्रव्यमान का मापन कैसे, कैसा क्या कहलाता है? तो किसी वस्तु के द्रव्यमान का मापन जड़त्व मापन कहलाता है। सीओ का सापेक्ष द्रव्यमान कैसा है? तो सीओ का सापेक्ष द्रव्यमान 28 है। धातु के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो धातु के बाह्यतम कोश में एक से लेकर तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। किसके पुनर्जनन और मुकुलन द्वारा उत्पन्न हो सकता है? तो हाइड्रा पुनर्जनन और मुकुलन द्वारा उत्पन्न हो सकता है। आधुनिक आवर्त सारणी में किसमें केवल गैसें हैं? तो आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त एक में केवल गैसें हैं। स्टारफिश किस समूह से संबंधित है? तो स्टारफिश इकाइनोडर्मेटा समूह से संबंधित है। मानव नेत्र के रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो मानव नेत्र के रेटिना पर बना प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा होता है। कैल्शियम तत्व किस के वर्ग में से नहीं है? तो कैल्शियम तत्व क्षार धातुओं के वर्ग में से नहीं है। यदि किसी लवण का पी पीएच मान सात है तो यह लवण कैसा होगा? तो यदि किसी लवण का पीएच मान सात है तो यह लवण सशक्त अम्ल और असशक्त क्षार होगा। ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है, लेकिन इसे एक से दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता है। इसे किसका नियम कहा जाता है? तो ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है, लेकिन इसे एक से दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता है। इसे ऊर्जा संरक्षण का नियम कहा जाता है।
आइए अब हम ग्यारह तारीख के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, पीतल के घटक क्या हैं? तो पीतल के घटक हैं तांबा और जस्ता। प्लाज्मोडियम कौन किसको प्रदर्शित करता है? तो प्लाज्मोडियम बहुविखंडन को प्रदर्शित करता है। किसके यौगिक डबल बॉन्ड बनते हैं? तो प्रोपीन के डबल यौगिक डबल बॉन्ड बनते हैं। आयनिक यौगिक के गलनांक और क्वथनांक कैसे होते हैं? तो आयनिक यौगिक के गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं। विद्युत परिपथ में इलेक्ट्रॉन की गति से क्या बनती है? तो विद्युत परिपथ में इलेक्ट्रॉन की गति से विद्युत धारा बनती है। एमोनिया में N2 और N2 के द्रव्यमान हमेशा किस अनुपात में होते हैं? तो एमोनिया में N2 और N2 के द्रव्यमान हमेशा चौदह अनुपात तीन में होते हैं। यदि एक लवण का पीएच, यदि एक लवण का डैश पीएच डैश हो तो यह दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षार का लवण होता है। तो यदि एक लवण का पीएच मान बारह हो तो यह दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षार का लक्षण होता है। थ्रस्ट प्रति इकाई क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो थ्रस्ट प्रति इकाई क्षेत्र को दाब यानी प्रेशर कहा जाता है। किसके जानवरों की त्वचा शुष्क और ग्रंथि ही विहीन होती है? तो सरीसृप यानी सांपों के वर्ग के जानवरों की त्वचा शुष्क और ग्रंथि विहीन होती है। आधुनिक आवर्त सारणी में एक आवर्त में कितनी धातुओं को शामिल, किसको शामिल नहीं किया जा गया है? तो आधुनिक आवर्त सारणी में एक आवर्त में धातुओं को शामिल नहीं किया गया है। तरंग लंबाई आमतौर पर ग्रीक लेटर किससे दर्शाई जाती है? तो तरंग लंबाई आमतौर पर ग्रीक लेटर लैम्डा से दर्शाई जाती है। अंतरिक्षी यान से अंतरिक्ष यात्री को आकाश में कैसा दिखाई देता है? तो अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष यात्री को आकाश काला दिखाई देता है। चार्ल्स डार्विन द्वारा मिट्टी की उर्वरता में किस पर अध्ययन किया गया था? तो चार्ल्स डार्विन द्वारा मिट्टी की उर्वरता में केंचुए की भूमिका पर अध्ययन किया गया था। किसका एसआई मात्रक मीटर सेकंड माइनस की, की पावर माइनस टू होता है? तो त्वरण का एसआई मात्रक मीटर सेकंड की पावर माइनस टू होता है। ऑटोमोबाइल का दूरी किससे माप मापी जाती है? तो ऑटोमोबाइल की दूरी ओडोमीटर से मापी जाती है। आइए अब हम बारह तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देख लेते हैं। सबसे पहला है, आधुनिक आवर्त सारणी के किस वर्ग के तत्वों को क्षार धातुएं कहा जाता है? तो आधुनिक आवर्त सारणी के वर्ग एक के तत्वों को क्षार धातुएं कहा जाता है। किस वर्ग में शल शल्क के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा होती है? तो सरीसृप के वर्ग में शल्क के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा होती है। रियर व्यू दर्पण में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो रियल रियर व्यू दर्पण में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। कौन सा अलग अलग निकाय पर विपरीत दिशा में लागू होता है? तो बल जो है वो अलग अलग निकाय पर विपरीत दिशा में लागू होता है। किसका सामान्य नाम एसिडिक एसिड होता है? तो इथेनॉइक एसिड का सामान्य नाम एसिडिक एसिड होता है।
ब्रह्मांड में प्रत्येक वस्तु एक अन्य वस्तु को एक किसके साथ आकर्षित करती है जो उनके मध्य दूरी के वर्ग के विपरीत अनुपाती होता है? तो ब्रह्मांड में प्रत्येक वस्तु एक अन्य वस्तु को एक बल के साथ आकर्षित करती है जो उनके मध्य दूरी के वर्ग के विपरीत अनुपाती होता है। किसमें विभज्योतक तने और जड़ों के शीर्ष पर पाया जाता है? तो शीर्ष विभज्योतक तने और जड़ों के शीर्ष पर पाया जाता है। द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल को क्या कहा जाता है? तो द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल को बल कहा जाता है। यदि किसी लवण का पीएच मान शून्य है तो वह क्या कैसा होगा? तो यदि किसी लवण का पीएच मान शून्य है तो वह सशक्त एसिड और कमज़ोर बेस का लवण होगा। उच्च तापमान प्राप्त करने के लिए इलेक्ट्रिक तापन उपकरणों में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? तो उच्च तापमान प्राप्त करने के लिए इलेक्ट्रिक तापमान उपकरणों में सामान्यतः एलॉय का उपयोग किया जाता है। दूध का दही में परिवर्तित होना क्या है? तो दूध का दही में परिवर्तित होना एक रासायनिक परिवर्तन है। आइए अब हम बारह तारीख के सेकंड शिफ्ट के सवाल देख लेते हैं। सबसे पहला है, दूर वह भौतिक राशि है, दूरी वह भौतिक राशि है जो कभी भी कैसी नहीं हो सकती। तो दूरी वह भौतिक राशि है जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती, यानी नेगेटिव नहीं हो सकती। द्रव्यमान संख्या का चिन्ह कैसा होता है? द्रव्यमान संख्या का चिन्ह ए होता है। बिछुआ के पौधों की नोकदार पत्तियों में किसके होने के कारण उनके चुभन पर जलन युक्त दर्द होता है? तो बिछुआ के पौधों की नोकदार पत्तियों में मिथेनोइक एसिड होने के कारण उनके चुभने पर जलन युक्त दर्द होता है। यदि एक तार में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा को दो गुना कर दिया जाए तो उसके प्रतिरोध कैसा हो जाएगा? तो यदि एक तार में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा को दो गुना कर दिया जाए तो उसका प्रतिरोध यानी रेजिस्टेंस जो है वो आधा हो जाएगा। हाइड्रोजन और हीलियम को सब किसमें रखा गया है? तो हाइड्रोजन और हीलियम को पहले आवर्त में रखा गया है। लैंगिक प्रजनन में विपरीत लिंगों के कितने जनक शामिल होते हैं? तो लैंगिक प्रजनन में विपरीत लिंगों के दो जनक शामिल होते हैं। जलीय अणुओं द्वारा आकर्षित होने वाले समूह को क्या कहा जाता है? तो जलीय अणुओं द्वारा आकर्षित होने वाले समूह को हाइड्रोफिलिक कहा जाता है। अपचयन अभिक्रिया के दौरान परमाणु में क्या उत्सर्जित होता है? तो अपचयन अभिक्रिया के दौरान परमाणु में इलेक्ट्रॉन्स उत्सर्जित होते हैं। पौधों में किसके कारण लचीलापन होता है? तो पौधों में कोलेनचाइमा कोलेनकाइमा नामक टिश्यू के कारण लचीलापन होता है। चार्ल्स डार्विन किससे संबंधित है? चार्ल्स डार्विन विकास के सिद्धांत से संबंधित हैं। जोनास एडवर्ड सॉल्क ने किसको विकसित किया? तो जोनास एडवर्ड सॉल्क ने पोलियो के टीके को विकसित किया। यदि मौसम बहुत आर्द्र हो तो आपके उत्सर्जित गैस किसमें के माध्यम से निकालना होगा? तो यदि मौसम बहुत आर्द्र हो तो आपको उत्सर्जित गैस सी ए सी एल टू वाली शुष्क नली के माध्यम से निकालना होगा।
आइए हम बारह तारीख के थर्ड शिफ्ट के सवाल करते हैं। सबसे पहला है, यदि किसी नमक का पीएच मान कैसा है तो वह नमक कमज़ोर एसिड और सशक्त बेस होगा। तो यदि किसी पीएच का मान चौदह है तो वह नमक कमज़ोर एसिड और सशक्त बेस होगा। मैग्नीशियम रिबन रिबन का एक चमकदार लौ किसके साथ जलता है? तो मैग्नीशियम रिबन एक चमकदार सफ़ेद लौ के साथ जलता है। एक कूलम बटे एक सेकंड is equal to कितना होता है? तो एक कूलम बटे एक सेकंड एक एम्पियर के बराबर होता है। डोबेराइनर ने उत्प्रेरक के रूप में किस पर पहला अवलोकन किया? तो डोबेराइनर ने उत्प्रेरक के रूप में प्लेटिनम पर पहला अवलोकन किया। स्क्लेरेनकाइमेटस फाइबर प्रकार किस प्रकार का ऊतक बनाता है? तो स्क्लेरेनकाइमेटस फाइबर एक नारियल की, नारियल का भूसी नाम का ऊतक बनाता है। CO2 में C और O2 द्रव्यमान द्वारा अनुपात किसमें मौजूद है? तो CO2 में C और O2 द्रव्यमान अनुपात तीन अनुपात आठ में मौजूद है। महिला रोगाणु कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो महिला रोगाणु कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या तेईस होती है। पीबी और एचजी तुलनात्मक रूप से ऊष्मा के क्या होते हैं? तो पीबी और एचजी तुलनात्मक रूप से ऊष्मा के कुचालक होते हैं। गैस स्थिरांक किसका मान 8.31 जे के की power minus one M O I की पावर माइनस वन है? तो गैस स्थिरांक आर का मान 8.31 जे के की power minus one mole minus one है। परागकण किसके द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं? तो परागकण पर, पराग कोश के द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं। ऑक्सीजन, सल्फर और सेलेनियम तत्वों के परमाणु आकारों का सही क्रम क्या होगा? तो ओ, एस और एस ई तत्वों के परमाणु आकारों का सही क्रम एस ई, एस और ओ होगा। स्तनपायियों में बालों के साथ ग्रंथि वाली क्या होती है? तो स्तनपायियों में बालों के साथ ग्रंथि वाली त्वचा होती है। कौन सा पंखा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन का उदाहरण है? तो विद्युत पंखा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन का उदाहरण है। आइए हम पंद्रह तारीख के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, अवकाशोतक यानी एरियोलर टिश्यू त्वचा और मांसपेशी के बीच एक किस तरह का काम करता है? तो अवकाशोतक त्वचा और मांसपेशी के बीच एक पूरक ऊतक का काम करता है। किसी आवर्त के चार मूल तत्वों की परमाणु संख्या 11, 13, 16 और 17 है। आधुनिक आवर्त सारणी में इनमें से सबसे अधिक धात्विक मूल तत्व की परमाणु संख्या क्या होगी? तो आ, किसी आवर्त के चार मूल तत्वों की परमाणु संख्या 11, 13 और 16, 17 है। आधुनिक आवर्त सारणी में इनमें से सबसे अधिक धात्विक मूल तत्व की परमाणु संख्या 11 होगी।
आधुनिक आवर्त सारणी में किसमें चार आवर्त होते हैं? तो आधुनिक आवर्त सारणी में ब्रोमीन में चार आवर्त होते हैं। किस वर्ग में पंखों के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा होती है? तो पक्षी वर्ग में पंखों के साथ शुष्क और ग्रंथि विहीन त्वचा होती है। किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग क्या कहलाता है? तो किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग यांत्रिक ऊर्जा कहलाता है। निष्क्रिय गैसें <clears throat> किस समूह में होती हैं? तो निष्क्रिय गैसें एट ए समूह में होती हैं। यदि आप अपने हथेली पर जीए धातु रखेंगे तो वह धातु कैसी होगी? तो यदि आप अपनी हथेली पर जीए धातु रखेंगे तो वह धातु पिघल जाएगी। अभिकारकों को विभाजित करने के लिए अपघटन अभिक्रिया में किसकी आवश्यकता होती है? तो अभिकारकों को विभाजित करने के लिए अपघटन अभिक्रिया में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। पुरुष में कितने अंडकोश होते हैं? तो पुरुष में दो अंडकोश होते हैं। सी ए ओ में द्रव्यमान के अनुसार सी ए और ओ का अनुपात कितना होता है? तो सी ए ओ में द्रव्यमान के अनुसार सी ए और ओ का अनुपात पाँच अनुपात दो होता है। A L two O three किसके साथ अभिक्रिया करता है? तो A L two O three अम्ल और क्षार के साथ अभिक्रिया करता है। नाइक्रोम किस, किसका मिश्र धातु है? तो नाइक्रोम एन आई क्रोमियम, मैंगनीज और आयरन का मिश्र धातु है। आइए हम पंद्रह तारीख के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, कार्य करने की दर या ऊर्जा स्थानांतरण की दर को क्या कहते हैं? तो कार्य करने की दर या ऊर्जा स्थानांतरण की दर को शक्ति कहते हैं। 16 ग्राम ऑक्सीजन में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तो 16 ग्राम ऑक्सीजन में ऑक्सीजन के छः दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की पावर तेईस परमाणु होते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में कितने समूह और कितने आवर्त हैं? तो आधुनिक आवर्त सारणी में 18 समूह और सात आवर्त हैं। जब एक वस्तु को अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र से बाहर रखा जाता है तो छवि का निर्माण किसके बीच होगा? तो जब एक वस्तु को अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र के बाहर रखा जाता है तो छवि का निर्माण एफ और सी के बीच होगा। सी ए सी एल टू का सूत्र इकाई द्रव्यमान क्या है? तो सी ए सी एल टू का सूत्र इकाई द्रव्यमान वन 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 you है। किसमें बिना पंखों के ग्रंथि वाली त्वचा होती है? तो उभयचरों में बिना पंखों के ग्रंथि वाली त्वचा होती है। मैग्नीशियम रिबन एक चमकदार सफ़ेद लौ के साथ जलता है और एक कैसा पाउडर में बदल जाता है? तो मैग्नीशियम रिबन एक चमकदार सफ़ेद लौ के साथ जलता है और एक सफ़ेद रंगीन पाउडर में बदल जाता है। हमारे शरीर में कौन से ऊतक आवागमन के लिए तथा विकास के लिए जिम्मेदार हैं? तो हमारे शरीर में मांसपेशियों यानी मांसपेशी ऊतक जो हैं वो आवागमन के लिए तथा विकास के लिए जिम्मेदार हैं। ए एल यानी एल्यूमिनियम किस तरह का ऑक्साइड बनाता है? तो एल्यूमिनियम उभयधर्मी ऑक्साइड बनाता है। जीए का गलनांक बहुत ही कैसा होता है? तो जीए का गलनांक बहुत ही निम्न यानी कम होता है। मादा रोगाणु कोशिकाएँ या अंडे किसमें निर्मित होते हैं? तो मादा रोगाणु कोशिकाएँ या अंडे अंडाशय में निर्मित होते हैं।
किसमें जीव विज्ञान में कोशिकाओं का ऊर्जा स्रोत है? तो एटीपी यानी एडिनो ट्राइफॉस्फेट जीव विज्ञान में कोशिकाओं का ऊर्जा स्रोत है। एक जूल किसके बराबर होता है? तो एक जूल एक न्यूटन गुणा एक मीटर के बराबर होता है। आइए अब हम पंद्रह तारीख के थर्ड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला है, एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान अभिक्रियाओं और उत्पादों के द्रव्यमानों का योग अपरिवर्तित रहता है, इसे क्या कहा जाता है? तो एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान अभिक्रियाओं और उत्पादों के द्रव्यमान का योग अपरिवर्तित रहता है, इसे द्रव्यमान संरक्षण का सिद्धांत कहा जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता चार होती है। मीटर सेकंड की पावर माइनस टू किसकी एसआई इकाई है? तो मीटर सेकंड की पावर माइनस टू त्वरण की एसआई इकाई है। एच I V AIDS से पीड़ित लोगों के लिए किसने वायरल लोड टेस्ट लॉन्च किया था, यानी जिसे हम विडाल टेस्ट कहते हैं? तो एच I V AIDS से पीड़ित लोगों के लिए जेपी नड्डा ने वायरल लोड टेस्ट लॉन्च किया था। रॉकेट लॉन्चिंग किस नियम पर आधारित है? रॉकेट लॉन्चिंग न्यूटन के गति के तीसरे नियम पर आधारित है। नाइक्रोम मिश्र धातु कितने घटकों में बनी होती है? तो नाइक्रोम मिश्र धातु चार घटकों में बनी होती है। इत्र बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इत्र बनाने के लिए ईस्टर का उपयोग किया जाता है। मनुष्यों में निषेचन किसमें होता है? तो मनुष्यों में निषेचन फेलोपियन ट्यूब में होता है। किसमें किसी भी शरीर का मुख्य समन्वयन केंद्र है? तो मस्तिष्क जो है वो किसी भी शरीर का मुख्य समन्वयन केंद्र है। एक पादप समूह जिसके पौधों में जड़, तना और पत्तियां नहीं होती हैं, उसे क्या कहा जाता है? तो एक पादप समूह जिसके पौधों में जड़, तना और पत्तियां नहीं होती हैं, उसे थैलस कहा जाता है। किसी तल के लंबवत कार्य करने वाला बल क्या कहलाता है? तो किसी तल के लंबवत कार्य करने वाला बल उत्क्षेप कहलाता है। जब किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के अनंत पर रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ पर निर्मित होता है? तो जब किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के अनंत पर रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब फोकस पर निर्मित होता है। वनस्पति पदार्थों में खाद्य में अपघटन की अभिक्रिया कैसी, किसका उदाहरण है? तो वनस्पति पदार्थों में खाद्य के अपघटन की अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी का एक उदाहरण है। तो आज हमने पार्ट फाइव पूरा कर लिया है रेलवे की जीके जीएस के सवालों का। तो जो लोग भी चैनल पर नए हैं वो जीके जीएस की प्रैक्टिस ढूंढना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.